कहते हैं यूपी की सियासत को समझना सब के बस की बात नहीं है और जो समझ ले उसे कोई राजनीती नहीं सिखा सकता दरसल 2019 लोकसभाद चुनाव के दोरान यूपी में मायावती और अखलेश यादव ने चुनावी गटबंदन कर बीजेपी को सबक सिखाने की ठानी लेकिन जातिय गणित के आधार पर बना ये गटबंदन चुनावों में अपना कमाल नहीं दिखा पाया और बीजेपी यहाँ भी जीत का परचम लहराने में कामियाब रही बसपा कुल 10 सीटों पर जीत हांसिल कर पाई तो वही सपा की जोली में काफी मशक्कत के बाद 5 सीटे आई 23 जून 2019 को मायावती ने ये कहती हुए गटबंदन तोड़ दिया कि लोकसभा चुनावों के बाद सपा का वेवहा ठीक नहीं था इसलिए पाटी के हित में बसपा आगे सभी चुनाव अकेले लड़ेगी गटबंदन तोड़ने के कुछ दिन बाद से ही मायावती लगतार अखलेश यादव और सपा पर हमला करने लगी चाहे ट्विचर हो या प्रेस कॉंफरेंस मायावती हर मौके पर अखलेश यादव को घेडने का मौका ढूंडी लेती है लेकिन एक सवाल का जवाब जो हर कोई जानना चाहता है कि आखिर मायावती के हमलों का जवाब अखलेश यादव क्यूं नहीं देते हैं हर बार जब अखलेश यादव से मायावती के बारे में सवाल पूछा जाता है तो वे बेहत चालाकी से ये कहते हुए निकल जाते हैं कि वो मायावती का बहुत सम्मान करते हैं राजनितिक जानकारों की माने तो जाती और धर्म के इर्दगेर्द सिम्ठी यूपी की राजनिती को देखते हुए अखलेश 2022 के चुनाव के लिए सियासी बिसाद बिचाने में लगे हैं राजनितिक पंडितों ने माना है कि अखलेश की नजर उस 21 फीजदी वोट बैंक पर है जो बीजेपी और बसपा से अलग होकर एक नए विकल्प की तलाश में है और शायद यही कारण है कि अखलेश मायावती और बसपा को लेकर कोई भी बयानबाजी नहीं करते हैं अगर आखडों की माने तो बसपा से अलग होकर कई ऐसे बड़े नाम है जो 2019 लोगसभा चुनाओ के बाद सपा का दामन थामा है कयास तो ये भी लगाये जा रहे हैं कि बीएसपी के साथ बागी विधायक भी अखलेश यादव के संपर्क में हैं और कभी भी सपा में एंट बीजेपी से मुकाबला करने के लिए कई सियासी प्रयोग कर चुके हैं कॉंग्रेस से लेकर बसपा तक से गटबंदन किया लेकिन बीजेपी को अखलेश मात नहीं दे सके ऐसे में अब मायवती के बजाए खुद दलित वोटों को साधने के साथ साथ अपनी पाटी के सिया सियासी समी करन को मजबूत करने की कवायद में जुटे हैं लेकिन अखलेश का ये फॉर्मूला 2022 में सपा को जीत दिला पाता है या नहीं ये तो देखने वाली बात होगी बिरो रिपोर्ट यूपी तक